सबको मेरी नमस्ते मैं सरीता यादा जिला विजनोर के माहु की निवासी हूँ और मुझे दस साल से साइनस की दिक्कत थी जिससे मैं बहुत परेसान रहती थी और मुझे अस्थमा भी हो गया था तीन साल से अस्थमा की दिक्कत थी और मैं साइनस की विजनोर से दवाई चब तक खाती थी तब तक मुझे आराम मिलता था फिर वही हालत हो जाती थी और फिर अस्थमा की मैंने चांडपुर से कौई और रतंगर से एक साल तक खाई लेकिन अराम नहीं हुआ, उसके बाद मैं मुरादवास से गई लेने, मुरादवास से मैंने एक डिर साल तक लगातार दवाई खाई, दवाई खाती थी तो आराम मिलता था, फिर भई हालत हो जाती थी, और उन्होंने मुझे एक पंप दिया, जिसे मैं सुभा दुफैर साम तीनो टाइम लेती थी तब मुझे सांस में आराम मिलता था लेकिन समस्या उतनी ही रहती थी दवाई खायके थोड़ी देर आराम मिलता था फिर वही हालत हो जाती थी जब में दवाईले ने मुरादवाद गई तो मुझे फारस ने खिलेंदर सर के बारे में बताया जिन्होंने मुझे योग के बारे में बताया और मैं एक साल से लगातार योग करती चली आ रही हूं और उन्होंने मुझे जलनेती और रवणनेती बताई जिसे मैं लगतार करती चली आई रवणनेती और जलनेती करने से मुझे बहुत आराम मिला जिससे मैं आज बिर्कुर ठीक हूँ और लगातार योग करती चली आ रही हूँ एक गंटा सुवे को और एक बेड़ गंटा साम को कपालवाती और चीर सासन भी कर लेती हूँ जिससे मुझे भूत फायदा है अब मैं पूरी तुरह से स्वस्थ हूँ और आठ महिने से कोई दवाई नहीं खा रही हूँ और मेरा आप सबसे यही अनुरोध है और आप सब योग करें और निरोग रहें योग में वो सकती है जो किसी दवाई में नहीं और किसी चीज में ऐसी सकती नहीं जो योग में सकती है मेरा सब को नमस्कार